Hello friends and welcome to our channel जिसका नाम है Master's Education Point, जिसमें हमारी मेन वीडियोस M.Com से रिलेटेड होंगी।
स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक जो है risk and return trade off. High risk is associated with greater probability of higher return and lower risk with a greater probability of smaller return. जब भी हम कहीं इन्वेस्ट करते हैं तो हमारे पास क्या होता है, दो ऑप्शन होते हैं कि अगर हम कहीं ऐसी जगह इन्वेस्ट करते हैं जहाँ का रिस्क हाई है तो वहाँ हमें प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है कि हमें रिटर्न भी हाई मिलेगा, और अगर वहाँ पे रिस्क कम है तो ये प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है कि वहाँ का रिटर्न भी कम होगा। This trade off which an investor faces between risk and return while considering investment decisions is called the risk and return trade off. तो जब कोई भी पर्सन इन्वेस्टमेंट करता है तो उसे ये चीज़ देखनी होती है कि उसको कहाँ ज़्यादा रिस्क होगा और कहाँ कम रिस्क होगा। अगर वो ज़्यादा रिस्क वाली इन्वेस्टमेंट चूज़ करेगा तो उसको ज़्यादा चांसेस होंगे कि उसको रिटर्न भी ज़्यादा मिले, और कम रिस्क वाली इन्वेस्टमेंट चूज़ करेगा तो वहाँ पे ज़्यादा चांसेस होंगे कि उसको रिटर्न भी कम मिले। तो ये बैलेंस बनाने को ही हम क्या कहते हैं, risk and return trade off. तो चलिए इसे एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं।
एक पर्सन है ए, उसके पास दो ऑप्शन है इन्वेस्ट करने के। पहला कि वो बैंक अकाउंट ओपन करे एंड सेकंड is कि वो उसी अमाउंट से शेयर्स परचेज कर ले। अगर वो बैंक में अपना अमाउंट इन्वेस्ट करता है तो वहाँ उसको रिस्क तो कम होगा बट उसको वहाँ साथ साथ रिटर्न भी कम मिलेगा। लेकिन अगर वो शेयर्स में अपना अमाउंट इन्वेस्ट करता है तो वहाँ उसको रिस्क के साथ साथ ज़्यादा चांसेस होंगे रिटर्न के भी। ऐसे ही कंपनी अपने रिटर्न को हाई करने के लिए क्या करती है, रिस्क लेती है। लेकिन कंपनी में इन दोनों को बैलेंस करने का काम जो करता है वो करता है फाइनेंशियल मैनेजर। ये करता है फाइनेंशियल मैनेजर। क्या करता है, बैलेंस करता है क्या, risk and return, ताकि उसकी मार्केट वैल्यू शेयर्स की इंक्रीज हो। किस लिए, Increase the market value of the shares.
तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक Share ज़रूर करें और ये लाल वाला बटन भी दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी कोई भी आने वाली वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। और अगर आपका कोई टॉपिक है जिसमें आपको प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.